नमस्कार बच्चों, आज हम आपकी पुस्तक व्यवसाय अध्ययन भाग एक के सातवें अध्याय निर्देशन का तीसरा भाग देखने जा रहे हैं। बच्चों, इसके पिछले दो भागों में हमने निर्देशन के बारे में बहुत कुछ जाना। हमने देखा कि निर्देशन क्या होता है, इसकी विशेषताएँ क्या हैं, इसका महत्व क्या है। फिर हमने निर्देशन के तत्वों के बारे में जाना। हमने देखा कि निर्देशन चार तत्वों से मिलकर बनता है। वो है पर्यवेक्षण, अभिप्रेरणा, नेतृत्व व संप्रेषण। हमने एक एक करके पर्यवेक्षण, अभिप्रेरणा और नेतृत्व के बारे में जाना। हमने पर्यवेक्षण और अभिप्रेरणा को जहाँ एक तरफ़ विस्तार में देखा, वहीं हमने पिछले भाग के अंत में नेतृत्व के बारे में अपनी चर्चा शुरू की थी। हमने नेतृत्व का अर्थ व उसके महत्व को जाना। हमने ये बात की कि कैसे एक अच्छा नेता, चाहे वो संगठन से बाहर हो या किसी व्यवसायिक संगठन में ही क्यों ना हो, एक अच्छा नेता अपने अनुयायियों या ये कह लें कि कर्मचारियों को अच्छा नेतृत्व प्रदान करके उनके व्यवहार को प्रभावित करता है, वह उन्हें एक विशेष दिशा में ले जाने का काम करता है जो कि संगठन के लिए वांछित हो। एक अच्छे नेता के गुणों पर यह निर्भर करता है कि वह कितने कुशलता से, वह कितने अधिक मजबूती से कर्मचारियों को प्रभावित कर सकता है। आज के इस भाग की शुरुआत हम नेतृत्व की शैलियों से करेंगे। हम देखेंगे कि नेता व उनका नेतृत्व किस प्रकार का होता है, वो इसके बाद फिर हम संप्रेषण पर चर्चा करेंगे। तो आइए आज का भाग शुरू करते हैं। नेतृत्व शैलियों की अगर बात की जाए तो इन्हें मुख्यतः तीन प्रकारों में वर्गीकृत किया जाता है। अर्थात तीन तरह की नेतृत्व शैलियाँ होती हैं। सबसे पहला एक तंत्रीय अथवा सत्तावादी नेता, दूसरा लोकतंत्रीय अथवा सहभागी नेता, तीसरा अबंध अथवा मुक्त रोक नेता। सबसे पहले प्रकार का नेता है सत्तावादी नेता। यह एक ऐसा नेता होता है जो संगठन में केवल अपनी चलाता है। ऐसा नेता यह मानकर चलता है कि उसे ही सबसे ज़्यादा ज्ञान है, वह वही इस बात को जानता है कि क्या सही और क्या गलत है। ऐसे नेता सामान्यतः एक तरफा संप्रेषण करते हैं, एक तरफा संचार करते हैं। वो सामने से अपने कर्मचारियों से ना तो फीडबैक लेते हैं, ना उनसे किसी प्रकार की सलाह या उनकी शिकायतें सुनते हैं। वो केवल आदेश जारी करते हैं और कर्मचारियों को वह आदेश मानना होता है। अब इसको सुनकर ही लग रहा है कि ऐसा नेतृत्व तो सामान्यतः माना नहीं जाएगा। यदि हम इस तरह का नेतृत्व अपने संगठन में दिखाएँगे तो हमारे कर्मचारी खुश नहीं रहेंगे, वो प्रेरित नहीं रहेंगे, वो बहुत बंधे हुए महसूस करेंगे। उन्हें घुटन सी महसूस होगी कि हर एक कार्य, हर एक चीज उन्हें ऐसे नेता से पूछ कर करनी पड़ती है।
इसलिए इस तरह का नेतृत्व आज के समय में बहुत कम जगह पाया जाता है। फिर भी कुछ विशेष परिस्थितियों में ऐसा नेतृत्व उपयोग किया जाता है। ऐसी नेतृत्व शैली कुछ ऐसी परिस्थितियों में ज़्यादा कारगर साबित होती है जहाँ पर कर्मचारी गण उतने कुशल या ज्ञानवर्धक ना हो, जहाँ कर्मचारियों को संगठन को चलाने या संगठन के काम को लेकर उतना ज्ञान ना हो। ऐसे में प्रबंधक यह मानकर चलता है कि कर्मचारियों से सलाह लेने या पूछने का कोई फायदा नहीं और वह स्वयं ही आदेश जारी करता है। दूसरी तरफ यदि कोई ऐसी परिस्थिति है जहाँ पर हम कार्य को अति शीघ्रता से करना चाहते हैं, हम बहुत जल्दी उसे सफल बनाना चाहते हैं और हमारे पास पूछने आदि का समय नहीं है, ऐसे में हमें स्वयं ही निर्णय लेने पड़ते हैं बिना पूछे या सलाह किए। तो ऐसा करते वक्त भी हम सत्तावादी नेता शैली दर्शाते हैं। तो यह थी पहली नेतृत्व शैली। दूसरी शैली है लोकतंत्रीय या सहभागी नेता शैली। यह सबसे ज्यादा उपयोग की जाने वाली शैली है। इस प्रकार के नेता अपने आप को दल का एक हिस्सा मानते हैं। वो सभी निर्णय अपने दल के लोगों के साथ चर्चा करके, उनसे सलाह मशवरा करके लेते हैं। उनका यह मानना है कि कोई भी निर्णय पूरे दल और उसके सभी सदस्यों को प्रभावित करेगा, ऐसे में यह जरूरी है कि सबसे पूछा जाए। तो ऐसा नेता लोगों को ध्यान में रखते हुए सभी फैसले लेता है, उसका ध्यान दल पर केंद्रित होता है। इस तरह की शैली में कर्मचारी भी खुश रहते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि उन्हें संस्था में या संगठन में महत्व दिया जा रहा है, उनसे पूछा जा रहा है, सलाह ली जा रही है। इस प्रकार की शैली को मानने वाले नेता सामान्यतः ज्यादा लोकप्रिय पाए जाते हैं। तीसरी शैली है मुक्त रोक नेता। ऐसे नेता अपने आप को दल से बाहर रखते हैं। उनका यह मानना होता है कि उनका दल व उसके सदस्य खुद ही बहुत सक्षम है अपने कार्य करने में, वो अपने निर्णय लेने में। वह रोक टोक में विश्वास नहीं रखता। उसका मानना है कि उसके दल के लोग स्वयं ही सारे निर्णय ले सकते हैं, इसलिए वह बाहर से केवल उन्हें देखता है, उन्हें पर्यवेक्षित करता है और जब बहुत जरूरत पड़े तभी वह आकर रोक टोक करता है या अपनी तरफ से कुछ बताता है। उसका एक काम अपने दल को संसाधन उपलब्ध कराना भी होता है, लेकिन वह निर्णय लेने में रोक टोक नहीं करता। तो इस प्रकार हमने देखा कि तीन शैलियाँ हैं। यदि इन तीन शैलियों को आप अधिकार के प्रयोग के आधार पर देखें तो सत्तावादी नेता ऐसा नेता या ऐसी नेतृत्व शैली है जहाँ पर नेता अधिकार अपने हाथों में रखते हुए सर्वाधिक अधिकार का प्रयोग करते हैं और दूसरे शब्दों में कहें तो दल के पास या कर्मचारियों के पास अधिकार व स्वतंत्रता बहुत कम होती है, ना के बराबर होती है। दूसरी शैली या सहभागी नेता शैली में नेता के पास अधिकार थोड़े कम व वही अधिकार दल के लोगों को दिए जाते हैं। ऐसे में दल के लोगों के पास स्वतंत्रता थोड़ी ज़्यादा होती है, जबकि तीसरी शैली में दल के लोगों के पास पर्याप्त स्वतंत्रता होती है, वह पूर्ण रूप से स्वतंत्र होते हैं खुद अपने काम करने के लिए। नेता के पास अधिकार कम होते हैं, वो अपने अधिकार अपने कर्मचारियों को दे देते हैं। सामान्यतः यह तीसरी शैली ऐसे जगह प्रयोग की जाती है जहाँ नेता को यह लगे कि उसके अनुयायी या कर्मचारी स्वयं ही बहुत कुशल, प्रशिक्षित व योग्य हैं, वह उनके ऊपर भरोसा किया जा सकता है। तो इस प्रकार तीनों में से कोई ना कोई नेतृत्व शैली हर प्रकार के नेता या प्रबंधक में पाई जाती है। तो बच्चों, अब हम निर्देशन के तीन तत्वों को अच्छे से जान चुके हैं। हमने पर्यवेक्षण को समझा है, हमने अभिप्रेरणा को समझा है, वह हमने नेतृत्व के बारे में भी विस्तार में चर्चा कर ली है। अब आइए निर्देशन के अंतिम तत्व पर चर्चा करें जो कि संप्रेषण है। संप्रेषण अंतिम ज़रूर है, लेकिन यह सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। संप्रेषण का अर्थ है संचार करना, बातचीत करना। यह उन सभी क्रियाओं से जुड़ा हुआ है जिसके द्वारा एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को अपनी बात समझाते हैं। इसमें एक व्यवस्थित व निरंतर चलने वाली कहने, सुनने व समझने की प्रक्रिया है। यह परिभाषा लुइस एलन द्वारा दी गई थी। यदि इस परिभाषा को हम पुनः देखें और ध्यान से इस पर चर्चा करें तो हम देखेंगे कि संप्रेषण को कहने, सुनने व समझने की प्रक्रिया कहा जाता है। वो इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि संप्रेषण तब होता है जब एक व्यक्ति अपनी बात को समझाने के लिए दूसरे व्यक्ति के साथ संपर्क साधता है। अब चाहे कोई भी तत्व हो, चाहे कोई भी क्रिया हो, चाहे वो निर्देशन के अंदर आने वाले पर्यवेक्षण, अभिप्रेरणा आदि हो या किसी भी प्रकार का कार्य हो, बिना संप्रेषण के, बिना बातचीत के, बिना कहे सुने तो कोई कार्य नहीं हो सकता। क्या कोई ऐसा संगठन हो सकता है जहाँ पर प्रबंधक व कर्मचारी आपस में बात ना करें या कर्मचारी आपस में बात ना करें? ऐसा तो हो नहीं सकता। इसलिए मैंने कहा कि संप्रेषण सबसे महत्वपूर्ण कार्य या क्रिया है। इसे एक ऐसी क्रिया के रूप में लिया जाता है जिसके द्वारा भाव, विचार, तथ्य, अनुभव इत्यादि का आदान प्रदान होता है। इसका उद्देश्य दो व्यक्तियों के मध्य आपस में एक समझ पैदा करना होता है। संप्रेषण या इस पूरी प्रक्रिया के यदि हम तत्वों की बात करें तो इसके अंदर एक विस्तृत प्रक्रिया नजर आएगी जिसमें कई चरण होंगे। कहने सुनने में तो संप्रेषण बहुत सरल लगता है कि बस बातचीत करनी है, लेकिन यदि आप परिभाषा पर ध्यान दें तो यह केवल बातचीत नहीं है। यह सफल तब होगा जब एक व्यक्ति अपनी बात को समझा पाए, सामने वाला व्यक्ति उस बात को समझे, वह अपना जवाब दे। क्योंकि यह बहुत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है, इसलिए इस प्रक्रिया को समझने के लिए इसके अंदर के कुछ तत्वों को वर्गीकृत किया गया है और एक लंबे चरण के रूप में इसे दिखाया गया है। आइए इस चरण व इसके तत्वों पर चर्चा करें।
किसी भी संप्रेषण की प्रक्रिया में मान लीजिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो इस बातचीत या इस संप्रेषण में कुछ तत्व आएँगे जो इसको पूरा करेंगे। सबसे पहली चीज होगी संदेश भेजने वाला। मान लीजिए मुझे कुछ कहना है तो मैं हो गया प्रेषक, जिसके मन में कुछ विचार हैं जो मुझे आपको कहना है। फिर अगला नंबर है संदेश का, यानी मेरे मन में जो विचार है, जो बात मैं आपसे कहना चाहता हूं वो मेरा संदेश है। तो मैं प्रेषक और मेरे मन का जो विचार है वो है संदेश। इसके बाद अगला चरण है एनकोडिंग का। एनकोडिंग का अर्थ होता है कि मैं अपने मन के उस संदेश या विचार को किस तरह आपके सामने रखूंगा, क्या शब्दों का प्रयोग होगा, किस हाव भाव का प्रयोग होगा। यह मुझे एनकोड करना है, यानी एक प्रकार से कोड करना है, उसको कूट भाषा में बदलना है। मुझे यह निर्धारित करना है कि मेरे विचार आप तक किन शब्दों में या किस तरीके से पहुंचेंगे। यह निर्धारित कर लेने के बाद अब मैं संचार के माध्यम चुनूंगा। माध्यम मौखिक या लिखित हो सकते हैं। आज के समय में टेलीफोन, इंटरनेट, ईमेल जैसे माध्यम भी हो सकते हैं। तो किसी भी एक माध्यम के द्वारा, चाहे वो मौखिक या लिखित हो, मैं अपने एनकोडेड संदेश को आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। फिर जब आपके पास संदेश पहुंचेगा तो उसे समझने से पहले आपको उसे डिकोड करना होगा, यानी शब्दों को समझना होगा, अंदर के भाव को समझना होगा। जब आप उसे समझ जाएंगे तब वास्तव में आपको संदेश प्राप्त होगा और फिर आप कहलाएंगे संदेश प्राप्तकर्ता। डिकोड करने के बाद जब आप संदेश प्राप्त कर चुके हैं, यानी कि आपको वो समझ आ गया है, तो आप अपनी प्रतिपुष्टि करेंगे, यानी आप फीडबैक देंगे, आप जवाब देंगे। जब मुझे जवाब मिल जाएगा तब यह प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। यानी प्रेषक, संदेश, एनकोडिंग, माध्यम, डिकोडिंग, प्राप्तकर्ता व प्रतिपुष्टि के इस पूरे प्रक्रिया को पूरा करने के बाद संप्रेषण माना जाता है। इस बीच एक चीज और होती है जिसे हम ध्वनि या कोलाहल कहते हैं। ये उन सभी चीजों को कहा जाता है जो संप्रेषण की प्रक्रिया को रोकते हैं या उसमें बाधा उत्पन्न करते हैं। ये टेलीफोन का लाइन खराब होना, सामने वाले का ध्यान कहीं हो और होना, या ऐसी कोई भी चीज हो सकती है जो हमारे इस संचार या संप्रेषण के प्रक्रिया में बाधा उत्पन्न करे, इसे हम ध्वनि कहते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि संप्रेषण इतना भी सरल नहीं है, इसमें कई चरण होते हैं जिनमें हर एक चरण को ध्यान से करना, चाहे वो माध्यम चुनना हो, चाहे एनकोडिंग करना हो, इस पर ध्यान देना अनिवार्य होता है यदि हम चाहते हैं कि हमारे संप्रेषण का कुछ अर्थ निकले। अब संप्रेषण दो प्रकार का होता है, एक औपचारिक व एक अनौपचारिक। औपचारिक संप्रेषण संस्था की संरचना में आधिकारिक माध्यमों द्वारा होता है, यानी जब हम अपने पद, अपने अधिकारों के दायरे में रहकर कुछ काम की बात करते हैं, संगठन के उद्देश्यों से जुड़े हुए कुछ बात करते हैं, जिसमें कामकाज की चर्चा हो तो वह औपचारिक संप्रेषण कहलाता है। औपचारिक संप्रेषण को दो वर्गों में वर्गीकृत किया जाता है, ऊर्ध्वाधर व समतल। ऊर्ध्वाधर संप्रेषण का प्रवाह लंबवत या सीधी रेखा में होता है, ऊपर या नीचे। ऊपर की दिशा में संप्रेषण उस प्रवाह को दर्शाता है जो अधीनस्थों से अधिकारियों तक किया जाता है, जबकि नीचे की ओर अधिकारियों से अधीनस्थों की तरफ़ किया गया संप्रेषण आता है। समतल या पार्श्वीय संप्रेषण एक विभाग का दूसरे विभाग के मध्य होता है, जो समान पद पर मौजूद लोगों के बीच होता है। औपचारिक संगठन में विभिन्न प्रकार के संप्रेषण तंत्र कार्य कर सकते हैं, यानी कौन किससे संप्रेषण कर रहा है, इसके आधार पर कुछ तंत्र पाए जाते हैं। सबसे पहला है श्रृंखला तंत्र। इसके अंदर एक श्रृंखला के रूप में एक व्यक्ति अगले व्यक्ति तक संदेश पहुंचाता है, फिर वो उसके अगले तक, फिर वो उसके अगले तक, यानी इसमें एक सीधी रेखा में संप्रेषण होता है। फिर है चक्र। चक्र के तंत्र में सभी लोग एक दूसरे से सामने, आमने सामने जुड़े होते हैं, यानी एक व्यक्ति सामने वाले व्यक्ति से बात करता है तो जबकि दूसरा व्यक्ति किसी अन्य सामने वाले व्यक्ति से बात करता है, यानी इसमें दो व्यक्ति आपस में बात कर सकते हैं। अगर संस्था में चार व्यक्ति हैं, वो चारों आपस में बात नहीं करेंगे, जबकि दो व्यक्ति केवल एक दूसरे से बात कर सकते हैं। इसे आप सामने चित्र में भी देख सकते हैं। तीसरा तंत्र है गोला तंत्र। गोले तंत्र में एक व्यक्ति अपने बगल के दो व्यक्तियों से बात कर सकता है। अगला तंत्र है स्वतंत्र या मुक्त प्रवाह तंत्र। जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं, हर एक व्यक्ति अन्य सभी व्यक्तियों से जुड़ा हुआ है, यानी कोई भी किसी से भी वार्तालाप कर सकता है। आखिरी तंत्र है विलोम वी, यानी उल्टा वी तंत्र। अब यदि इसे आप ध्यान से देखें तो इसमें जो नीचे के दो व्यक्ति हैं वो अपने ऊपर के अपने अधिकारी या बॉस से बात कर सकते हैं, लेकिन साथ ही साथ वो अपने बॉस के भी बॉस से बात कर सकते हैं, यानी जो कर्मचारी हैं वो ना केवल अपने अधिकारी से जुड़े हुए हैं बल्कि वो अपने अधिकारी के ऊपर मौजूद अधिकारी से भी जुड़े हुए हैं। इसे उल्टा वी चक्र कहा जाता है। ये इन सभी तरीकों से औपचारिक संप्रेषण को संगठन में किया जाता है। इसके बाद बारी आती है अनौपचारिक संप्रेषण की। अनौपचारिक संप्रेषण में व्यक्तियों व समूहों के मध्य होने वाले वो बातचीत या संप्रेषण है जो आधिकारिक तौर पर नहीं होते। इनमें लोग कामकाज की बात कम और अपने आपस के मित्रता, अपने समूह के से जुड़े हुए सूचनाओं आदि की बात ज्यादा करते हैं। इस तरह के संप्रेषण को अंगूरी लता संप्रेषण भी कहा जाता है। जैसे अंगूर की लता या बेल किसी भी दिशा में जा सकती है, ऐसे ही इस प्रकार का संप्रेषण किसी भी दिशा में हो सकता है। इसका कोई विस्तृत या विशेष दिशा या श्रृंखला नहीं है, इसमें कोई अधिकार नहीं है, क्योंकि इसमें लोग अपने संगठन में पद के अनुसार बात नहीं करते, बल्कि वो अपनी दोस्ती, अपने समूह यानी ग्रुप के वजह से आपस में बातचीत करते हैं।
इसमें संप्रेषण की कोई निश्चित दिशा नहीं होती। इसके भी कुछ विशेष तंत्र पाए जाते हैं, जैसे कि श्रृंखला या सिंगल स्ट्रैंड तंत्र, जहाँ पर एक सीधी लाइन में एक समूह के लोग एक दूसरे से बात करते हैं। दूसरा, गपशप तंत्र, जहाँ कोई एक व्यक्ति केंद्र में होगा और वो किसी प्रकार की गपशप चारों तरफ़ फैला रहा होगा, बाकी लोग मिलकर उसे सुन रहे होंगे। तीसरा, समूह तंत्र, जहाँ पर एक व्यक्ति पहले दो लोगों से बात करेगा, फिर वो किसी तीसरे से बात करेगा, फिर उनमें से कोई व्यक्ति किसी और तक बात पहुंचाएगा। तो यहाँ पर एक भेड़ चाल की तरह लोग एक दूसरे तक बातों को किसी भी दिशा में पहुंचाते हैं। चौथा, संभावना या संभव्यता तंत्र। इसमें कोई भी किसी से बात कर सकता है, इसका कोई एक निश्चित तंत्र या इसकी कोई निश्चित श्रृंखला नहीं है। ये संभावनाओं पर निर्भर करता है कि आज मैंने किसी और से बात कर ली, कल मैं उस किसी और से बात कर लूँगा। तो कहने का अर्थ यह है कि अनौपचारिक संप्रेषण में कोई निश्चित तंत्र या एक चेन नहीं है, कोई भी किसी से भी अपने आवश्यकता अनुसार बात कर सकता है और यह बात ज़रूरी नहीं है कि काम की हो, लोग अपनी मस्ती या गपशप के लिए भी बातें कर सकते हैं। अब संप्रेषण चाहे किसी भी प्रकार का हो, उसमें कुछ बाधाएँ सामान्यतः पाई जाती हैं। सबसे पहली बाधा है संकेतीय बाधाएँ। संकेतीय बाधाएँ उन बाधाओं से संबंधित है जो संदेशों को एनकोड करने, उन्हें पहुँचाने, उन्हें समझाने में आती हैं। इसके अंदर मुख्यतः कुछ प्रकार के बाधाएँ होती हैं, जैसे संदेश की अनुपयुक्त अभिव्यक्ति, यानी यदि संदेश पहुँचाने वाला व्यक्ति ठीक प्रकार से अपनी बात को नहीं कह पाता, अपने संदेश को उचित शब्दों में व्यक्त नहीं कर पाता, तो संप्रेषण सफल नहीं होगा। इसके अलावा विभिन्न अर्थों वाले शब्द, कई शब्दों के अर्थ अनेक निकल कर आते हैं। यदि हम ऐसे किसी शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं और हमने उसका अर्थ अच्छे से नहीं समझाया, तो सामने वाला व्यक्ति उसका कोई और अर्थ भी निकाल सकता है। इसके अलावा त्रुटिपूर्ण रूपांतरण, यदि एक भाषा से दूसरे भाषा में रूपांतरण किया जा रहा है, मान लीजिए मैं एक व्यवसाय की तरफ से देश के किसी अन्य राज्य में जाता हूँ और वहाँ की भाषा अलग है और मैं अपने साथ किसी रूपांतरण करने वाले व्यक्ति को लेकर जाता हूँ और वह रूपांतरण ठीक से नहीं करता, तो सामने वाले व्यक्ति को हमारी बात गलत तरीके से समझ में आएगी। तकनीकी विशिष्ट शब्दावली का उपयोग करना, यदि मैं किसी विशेष क्षेत्र में बहुत निपुण हूँ, वहाँ के कुछ विशेष शब्दों का प्रयोग मैं करता हूँ। मान लीजिए मैं लेखा शास्त्र को जानता हूँ और मैं मूल्यह्रास नाम के शब्द का इस्तेमाल करता हूँ। अब यह शब्द किसी एक आम बोलचाल में उपयोग नहीं किया जाता, तो हो सकता है यह सामने वाले व्यक्ति को समझ ना आए। तो इस प्रकार शब्दों का चयन या शब्दों की अभिव्यक्ति, सही शब्दों का इस्तेमाल, इससे जुड़ी हुई जो बाधाएँ हैं वो संकेतीय बाधाओं में आती हैं। फिर आती है मनोवैज्ञानिक बाधाएँ। मनोवैज्ञानिक बाधाओं में सबसे पहली बाधा है असामयिक मूल्यांकन, यानी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ और आप बात को सुने बिना, पूरा सुने बिना ही यदि उसका निष्कर्ष निकाल लें, यानी आपने मेरी बात को समझा नहीं और खुद ही मन में एक विचार बना लिया, वह हमारे बीच की बातचीत को बाधित कर सकता है।
इसे हम असामयिक मूल्यांकन कहते हैं। फिर है ध्यान ना होना। यदि सुनने वाले व्यक्ति का हमारी तरफ़ ध्यान ना हो तो ऐसा व्यक्ति हमारी बात को समझ नहीं पाएगा और वह हमारे संप्रेषण में बाधा उत्पन्न करेगा। इसके अलावा कई बार संप्रेषण के प्रसारण में भी, यानी बात पहुंचाते वक्त भी कुछ शब्द वहाँ बीच में लोप हो जाते हैं या सामने वाला व्यक्ति पूरी बात को दिमाग में नहीं रख पाता, ध्यान नहीं रख पाता, भूल जाता है। ये भी हमारे बातचीत को बाधित करते हैं। आपस में विश्वास ना होना, ये एक और मनोवैज्ञानिक बाधा है। मनोवैज्ञानिक बाधाओं के बाद संगठनिक बाधाएँ आती हैं। संगठन में यदि उस प्रकार का माहौल, उस प्रकार की नीतियाँ या सुविधाएँ नहीं हैं जो लोगों को बातचीत करने में सहायता दें, तो यह संप्रेषण में बाधा उत्पन्न कर सकता है। उदाहरण के लिए यदि संगठन की नीतियाँ, उसके नियम या कानून इस तरह के हों जो संप्रेषण का विरोध करते हों, तो लोग आपस में बातचीत ही नहीं कर पाएँगे और यह संगठनिक संप्रेषण में बाधा उत्पन्न करेगा। इसके अलावा किसी व्यक्ति का पद, उसकी पदवी भी संगठनिक बाधा का काम करती है। यदि कोई व्यक्ति अपने पद को लेकर बहुत ज़्यादा चिंतित है तो वह कई बार अपने से नीचे पद के लोगों से बात करना पसंद नहीं करता या उनसे सलाह लेना पसंद नहीं करता। यह भी बाधा का काम करता है। संगठन की संरचना में जटिलता भी एक बाधा है। यदि संगठन की संरचना इतनी जटिल है कि कई पद, कई लोग अलग-अलग काम में लगे हुए हैं, हर काम कई लोगों के द्वारा करवाया जा रहा है, एक व्यक्ति कई कामों में लगा हुआ है, तो ऐसे में यह समझना ही मुश्किल हो जाएगा कि किस विषय के लिए किससे चर्चा करनी है। संगठनिक बाधाओं के बाद आती है व्यक्तिगत बाधाएँ। व्यक्तिगत बाधाएँ एक व्यक्ति के खुद के व्यक्तित्व से जुड़ी हुई बाधाएँ होती हैं। जैसे कि यदि किसी व्यक्ति को अपनी सत्ता में चुनौती का भय है, उसे लगता है कि यदि वो अपने अधीनस्थों से बात करेगा तो वो उसके सत्ता को चुनौती देंगे, तो ऐसा व्यक्ति कभी बात ही नहीं करेगा और यह फिर संप्रेषण को रोकेगा। इसके अलावा यदि किसी व्यक्ति में बात करने की इच्छा ही नहीं है, संप्रेषण की इच्छा ही नहीं है, तो वह भी संप्रेषण नहीं करेगा। यदि किसी अधिकारी को अपने अधीनस्थों में विश्वास ही नहीं है तो वह भी कभी अधीनस्थों से बात करने पर ध्यान नहीं देगा। तो इस प्रकार की बाधाएँ एक व्यक्ति के व्यक्तित्व से जुड़ी हुई बाधाएँ होती हैं। तो कुल मिलाकर बाधाओं को चार वर्गों में बांटा गया है। संकेतिक बाधाएँ जो शब्दों से जुड़ी हुई बाधाएँ हैं, हाव भाव से जुड़ी हुई बाधाएँ हैं, मनोवैज्ञानिक बाधाएँ जो हमारे मन से जुड़ी हुई बाधाएँ हैं, चाहे वो ध्यान ना होना हो या भूल जाना हो, संगठनिक बाधाएँ संगठन के पद, उसकी नीतियां, उसकी संरचना आदि से जुड़ी हुई बाधाएँ हैं, वह व्यक्तिगत बाधाएँ एक व्यक्ति के व्यक्तित्व से जुड़ी हुई बाधाएँ हैं। इन बाधाओं से पार भी पाया जा सकता है। इसके लिए कुछ विशेष कदम उठाकर हम अपने संगठन में संप्रेषण को सुधार सकते हैं। जैसे कि संप्रेषण करने से पहले हम अपने विचारों को स्पष्ट कर लें कि हम कहना क्या चाहते हैं।
इसके अलावा एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि संप्रेषण हमेशा प्राप्तकर्ता की आवश्यकता अनुसार हो, यानी जिससे हम बात कर रहे हैं क्या उसे उस बात की जरूरत है, क्या वह उसके लिए उपयोगी है, यह सोचें, तभी सामने वाले व्यक्ति को हमारी बातें समझ आएंगी, वो उन पर ध्यान देंगे। संप्रेषण के पहले अन्य लोगों से भी परामर्श करें। यदि हम कोई बहुत महत्वपूर्ण संप्रेषण कर रहे हैं तो हम उसके लिए अन्य लोगों से सलाह ले सकते हैं। संप्रेषण के लिए यह बहुत जरूरी है कि हम अच्छा श्रोता बने, हम अपने सुनने की शक्ति को बढ़ाएं। इसके अलावा यह भी बहुत अनिवार्य है कि हम केवल अपनी तरफ से बातों को बोलकर पीछे ना हट जाएं। हम यह भी सुनिश्चित करें कि सामने से हमें फीडबैक यानी प्रतिपुष्टि मिल रही हो। इन सभी चीज़ों को करके हम संप्रेषण को अधिक प्रभावी बना सकते हैं, उसे सुधार सकते हैं। तो बच्चों, आज इस भाग में हमने नेतृत्व की शैलियों और संप्रेषण पर चर्चा की। हमने देखा कि संप्रेषण बहुत महत्वपूर्ण कार्य है। ये एक संगठन में औपचारिक अनौपचारिक तरीके से विभिन्न तंत्रों के द्वारा किया जा सकता है। वह इसमें बहुत सारी बाधाएं आ सकती हैं, लेकिन इन बाधाओं को समझदारी पूर्वक सुलझाया भी जा सकता है, सुधारा भी जा सकता है। इस अध्याय के तीनों भागों में हमने निर्देशन के अर्थ से लेकर उसके चारों तत्वों पर विस्तार से चर्चा की है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भाग में भी कहा था, निर्देशन न केवल प्रबंधक के लिए बल्कि पूरे संगठक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है और यह आपको आगे जाकर भी बहुत फायदा पहुंचाएगा। इसलिए यह अनिवार्य है कि आप इस अध्याय को बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ें और समझें। मैं आशा करता हूं कि आपको आज का भाग व इस अध्याय के तीनों भाग अच्छे से समझ आए होंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।